नमस्कार दोस्तों, मैं रण सिंह पवार और आप देख पा रहे हैं इस समय PMFO News. इस समय जो तस्वीर हम दिखा पा रहे हैं कालवास गांव की, जहां पे भेड़ चोरी का मामला सामने आया है। लोग बाग यहां पे खड़े हैं, इनसे बातचीत करेंगे और पूरा मामला जानने की कोशिश करेंगे। किसकी थी भेड़ें?
बात कर भाई। ओ
हाँ जी,
बता कितनी भेड़ थी? बता बता दा।
बता दे बोल।
छब्बीस छब्बीस।
छब्बीस भेड़ें थी।
हाँ।
बकरी
तीन बकरी तेईस भेड़।
यहाँ लोग बाग जो खड़े हैं इनका कहना है कि 26 भेड़ और तीन बकरी चोरी रात के अंधेरे में जो है एक बजे के करीबन गाड़ी से गाड़ी से
हाँ करीबन करीबन। हाँ गाड़ी से गाड़ी से। पिकअप पिकअप है।
कैसे पता चला? पिकअप में लेके गए तो कैसे सीसीटीवी फुटेज से पता
हाँ।
सीसीटीवी कैमरे में आ रही है
हाँ कैमरे में आ रही है।
कैमरे में पिकअप गाड़ी आ रही है।
हाँ।
हमने सीसीटीवी कैमरे की फुटेज चेक की, उनमें एक बजकर सात मिनट पर गाड़ी मंगाली की तरफ जाती दिखाई दे रही है। पिकअप गाड़ी है।
यहीं पे लगा हुआ कैमरा।
हाँ, कैमरा यहीं पे है, जो पास में दुकान है उसमें देखा है फुटेज।
तो आपको कब से पता चला कि भेड़ चोरी हो गई?
हम तो जब सुबह उठे सर जो उसी टाइम पता लगा ना हमारे को।
सुबह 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 पता चले जी इसका।
अच्छा,
रात को तो इसका कौन गौर कर रहा था अभी भेड़ चोरी हुई या नहीं हुई, क्योंकि इसमें सौ नग से ऊपर है। एक दो नग हो तो उनका पता चल जाता है भी ये कम है। सौ सवा सौ नग में पता नहीं चला अभी कितनी कम है। और उसका बड़ना भाई उठा है, खुद जो पाली है वो तो उठा नहीं था, उसका बड़ना भाई सजन है, वो उठ के उसने दो भेड़ बाहर निकल रही थी, उसने बाहर वो भेड़ें देखी है, वो अंदर डाल के दोनों भेड़ों को फिर अंदर जाके सो गया। उसने इस बात का गौर नहीं किया कि भी यहाँ पर चोरी हुई है या नहीं हुई।
और भेड़ें भी निकल गई।
हाँ, उसमें से भी सौ भेड़ों में से बीस भेड़ें निकल जाएं तो क्या पता चले। इसी तरह इसमें सवा सौ भेड़ें थी, उसमें तीस भेड़ें निकल गई। अगर खुद पाली निकलता तो उसको पता चलता, इसने सुबह ही पता चले इसका।
कितने का लगभग नुकसान हो चुका है?
नुकसान तकरीबन जी एक भेड़ की कीमत आज दस हज़ार तो से ऊपर ही है, कम नहीं है।
ऊपर है जी।
तीन लाख रुपए तकरीबन हो गए सर।
तीन लाख रुपए तकरीबन का नुकसान है जी।
कोई बारह हज़ार की है, कोई तेरह हज़ार की है, कोई दस हज़ार की है, तो तीन लाख रुपए
जिसमें
औसत तीस हज़ार।
तकरीबन है।
जिसमें तीन मिंडे हैं जी पंद्रह पंद्रह हज़ार के मिंडे हैं कम से कम।
हम्म,
वो वो भी निकाल के ले गए हैं।
तीन लाख रुपया इस गरीब आदमी का नुकसान है जी।
अब ये गरीब आदमी रो तो बिल्कुल सुबह से रो रहा है सर ये।
हम्म,
इधर आ। अभी ये है जी मेन घर का यही है ये सुबह से रो रहा है।
आजा
तो पुलिस में एप्लीकेशन दी है,
पुलिस पुलिस में अप्लीकेशन पुलिस पुलिस में अप्लीकेशन तो दी थी सर वो नहीं आ पाई।
अभी तक आया नहीं कोई?
अब अब तक कोई यहाँ पर नहीं आया है।
के टाइम दी
साढ़े आठ बजे करीबन दरखास्त लगी बता बता रहे हैं ये लेकिन अब तक यहाँ कोई नहीं आया कर्मचारी।
पुलिस का कोई भी मुलाजिम अभी तक मौका वारदात पे नहीं पहुंचा है, जहां से भेड़ें चोरी हो चुकी है। तीस से ज़्यादा भेड़ें चोरी हो चुकी है कालवास गांव के अंदर और तीन बकरी भी बताई जा रही है। लगभग लगभग तीन लाख का नुकसान चोर करके जा चुके हैं। और ये तस्वीरें आपको दिखाएं कालवास गांव की है, जहां पे रास्ते की बात करें तो ये साइड से रास्ता बना करके भेड़ें ले जाई गई है। सुबह जब मालिक को पता चला, मालिक को जब सुबह पता चला तो ये पता चला कि सौ भेड़ों में से कुछ भेड़ें गायब है।
थोड़े और आगे दिखा दो।
जब काउंट की गई, गिनती की गई भेड़ों की, तो तीस भेड़ें, छब्बीस भेड़ें और तीन बकरी इसमें से गायब मिली। ये तस्वीरें आप इस समय हम आपको दिखा रहे हैं कालवास गांव की, जहां लोग बाग आप देख पा रहे हैं काफ़ी है, लेकिन अभी तक चोरों के हौसले देखिएगा, तीस भेड़ें निकाल करके बकरी भेड़ बकरी लेकर गए हैं। और गाड़ी की फुटेज जो है पास पास में लगे हुए जो सीसीटीवी कैमराज है उनसे पता चला है कि पिकअप गाड़ी के अंदर चोर रात को एक बजे के लगभग जो है भेड़ें निकाल करके लेके गए हैं। और भी कुछ कहना चाहेंगे आप? क्या कहना चाहेंगे?
कहना क्या चाहवा जी गरीब आदमी है नुकसान है मैं तो यही चाहवा भी पिकअप वालो पकड़ी जना चाहे। हाँ पकड़ो उसको। और पुलिस भी नहीं आई पकड़ेगा कौन है?
तो अभी तक पुलिस की भी ढील मिल रही है या दिखाई दे रहा है। ये तस्वीरें आप इसलिए देख पा रहे हैं कि पुलिस अभी तक यहाँ पे मौके पे नहीं पहुंची है। ये भी आप देख पा रहे हैं कि गरीब आदमी की भेड़ें चोरी हो जाती है और पुलिस की जो अनदेखी, अभी तक कोई भी पुलिस आठ बजे के लगभग यहाँ पे एप्लीकेशन दी गई बता रहे हैं, पुलिस को सूचना दे दी गई, लेकिन अभी तक कोई भी मुलाजिम यहाँ पे नहीं पहुँचा है। मंगाली चौकी लगती है आप लोगों को?
आजाद नगर।
आज़ाद नगर चौकी लगती है।
आज़ाद नगर थाना।
हाँ जी, थाना।
तो सुबह आठ बजे एप्लीकेशन दे दी थी,
हाँ, आठ बजे एप्लीकेशन मतलब दी गई थाने।
तो क्या बोला गया एप्लीकेशन दी जब?
वो तो एक डेढ़ घंटा की कह रहे थे, लेकिन अब तक कोई नहीं पहुंचा यहाँ पे सर, सुबह से।
दो बज गए होंगे।